हेलो, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो आज की जो वीडियो है वो एक recipe लेके आई हूँ आप लोगों के साथ, ताकि आप लोग पाँच मिनट में मिनी केक तैयार कर सकते हैं। मिनी केक मतलब केक बनाने की recipe तो बहुत सी वीडियो पे आई होगी, बहुत से तो पे आई होगी, बट ये मिनी केक है, मतलब आप पाँच मिनट के अंदर मिनी केक रेडी करके बच्चों को, अपने कोई गेस्ट आए हैं उनको, किसी के साथ भी शेयर कर सकते हैं। और मेन अच्छी बात यह है कि इसको आप स्टोर करके रख सकते हैं, वन वीक तक ये ख़राब नहीं होता है। और चैनल को आगे देखते देखते रहिए और वीडियो को आगे देखते रहिए और लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक करना मत भूलिएगा और शेयर, वीडियो अच्छी लगी तो शेयर ज़रूर करिएगा। तो आइए हम अपना recipe शेयर करते हैं आपके साथ कि आज की recipe क्या है। और प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताया करिए कि आपको कौन सी recipe चाहिए। Thank you मेरे सब्सक्राइबर बढ़ाने के लिए ऑलमोस्ट 300 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं, उसके लिए बहुत बहुत thank you. Bye. तो आज आपको दिखाएँगे जादू। जादू इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि ये पाँच मिनट में रेडी होने वाली recipe है और दूसरा कि बहुत कम सामान के साथ रेडी होती है। तो देखिए यहाँ पे मैंने लिया है सूजी, आप लोगों को दिख रहा होगा, और मैंने वही चीज़ यूज़ किया जो आपके घर में अभी अवेलेबल होगा, मतलब अभी आपके घर में वो चीज़ पहले से ही मौजूद होगी। तो यहाँ पे मैंने लिया है सूजी, सबके घर में रहता है। ये है मैदा, सबके घर पे रहता है। मतलब ऐसा कॉमन चीज़ जिससे मैं आपको आज एकदम इजी recipe दिखाऊंगी। ये है शक्कर, इसको मैंने मिक्सी में पीस के पाउडर बना लिया है ताकि ये ईज़िली घुल जाए। आप खड़ा शक्कर भी ले सकते हैं और वो आपके ऊपर है। ये है क्या बोलते हैं, टूटी फ्रूटी, हम लोग तो इसको पपीता बोलते हैं शायद। <laughs> ये है पानी, हाँ ये आप पानी की जगह दूध भी ले सकते हैं, वो आपका मतलब डिसीजन है। उसकी जगह दही भी ले सकते हैं, दही दूध पानी कुछ भी। ये है बेकिंग पाउडर और ये है बेकिंग सोडा। तो मैंने वही चीज़ एक जेम्स चॉकलेट ले लिया है ताकि अंदर में छुपा के बच्चों को साम सर्व कर सकूँ। तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो आइए एकदम क्विक और इजी recipe आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले इसमें ऐड कर देते हैं हम मैदा। क्वांटिटी आप एक चीज़ से नाप लीजिएगा कि मैंने कितना क्या लिया है। देखिए मैंने एक कप मैदा, एक कप सूजी और एक कप शक्कर का पाउडर, जिसे आप घर पे भी बना सकते हैं और मार्केट में भी ईजी मिल जाता है। सिर्फ शक्कर को मिक्सी में पीस के ही तो स्टोर करना है। तो इस तरीके से इन सब चीज़ों को हम अच्छी तरीके से कर लेंगे मिक्स। इस recipe को बनाने के बाद आपके बच्चे, आपके बच्चे मतलब सब बच्चे अपनी मम्मी के फ़ैन होते हैं, बट इस recipe को बना के देने के बाद वो आपके और ज़्यादा फ़ैन हो जाएंगे, बच्चे बड़े कोई भी। तो इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड कर देते हैं मीठा सोडा, और हल्का सा मीठा सोडा, मतलब जो घर की मदर्स होती हैं उनको आइडिया होता है कि इसमें कितना मीठा सोडा चाहिए कितना नहीं चाहिए। ये हल्का सा बेकिंग पाउडर, ये दोनों चीज़ें इसमें मोस्ट है क्योंकि यही इसे फुलाएगा और यही इसे मतलब सॉफ्ट भी बनाएगा। थोड़ा सा ऐड कर देते हैं ऑयल। ऑयल मतलब कंपलसरी नहीं कह सकते हैं, आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। मैं इसलिए डालती हूँ कि ये थोड़ा सा मतलब मुलायम वाला टेस्ट देता है ऑयल, इसलिए उसके जगह आप बटर भी यूज कर सकते हैं, घी भी यूज कर सकते हैं। पानी की क्वांटिटी मतलब पानी का भी क्वांटिटी चेक कर लीजिएगा, क्योंकि मैंने जितना मैदा सूजी बेसन सॉरी मैदा सूजी शक्कर लिया है सेम उतना ही मैंने पानी भी लिया है। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मेल्ट कर मिला लीजिए। देखिए मेरे पास मिक्स करने वाला है, बट फिर भी मैं चम्मच से ही मिलाती हूँ क्योंकि मुझे ईजी लगता है। इस तरीके से चम्मच से मिलाने के बाद इसको अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद आप चाहें तो टूटी फ्रूटी को साथ में भी ऐड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। इसे छोड़ देंगे रेस्ट होने के लिए कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए। यहाँ पे मैंने ले लिया है अप्पे मेकर। आप अप्पे मेकर के जगह में इडली सांचा ले सकते हैं, आप कप केक भी बना सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको कप में बनाना दिखा दूँगी, अभी मैं अप्पे मेकर में बना के चेक करा देती हूँ। यहाँ पे मैंने इसे कम से कम आधे घंटे के लिए रख दिया था। आधे घंटे के बाद देखिए कितना ये थिकी हो चुका है। और फिर मैं इसे अच्छी तरीके से फेंट लेती हूँ। डालने से पहले याद रखिएगा फेंटिएगा ज़रूर, जितना फेंट सकते हैं, जितना ज़्यादा फेंटेंगे उतना ज़्यादा ये फूलेगा। तो यहाँ पे मैंने चढ़ा दिया है अप्पे मेकर। अप्पे मेकर को चढ़ाने के बाद मैंने थोड़ा सा उसमें घिस लिया था तेल। घिस भी सकते हैं, नहीं भी घिस सकते, वो आपके ऊपर है, लेकिन आप घिस देंगे तो इजली निकल जाएगा अगर आप हल्का हल्का तेल को इसको ब्रश से घिस देंगे। अप्पे मेकर को मैंने एकदम मीडियम आँच दिया था, एकदम मीडियम आँच, एकदम मतलब लो फ्लेम बोल सकते हैं आप, ताकि अप्पे मेकर पे जो केक है वो एकदम मध्यम आँच में पके और अच्छे से अंदर तक सिक सके। यहाँ पे हम इसको कर देंगे अच्छी तरीके से फिलअप। मतलब इतना सारा में आप आराम से दो बार अप्पे मेकर में केक बना सकते हैं। और ये आपके बच्चों को, गेस्ट को, पड़ोसियों को, सबको बहुत टेस्टी लगने वाला है, क्योंकि ये पाँच मिनट में बन के तैयार भी हो जाएगा। कोई इसमें मिलावट भी नहीं है, ना ये बहुत ज़्यादा दिन का पुराना केक है मार्केट जैसा। ये आपके घर में पाँच मिनट में रेडी किया गया केक है। मेरे बच्चे तो बहुत पसंद किए थे। ये है जेम्स। मेरे से एक गलती हो गया था, मैं जेम्स को ऊपर ही छोड़ दी थी सुंदर दिखने की वजह से, बट आप अगर जेम्स को ऐड कर रहे हैं तो इसको फिंगर से अंदर डाल दीजिएगा। ये कम, ये कंपलसरी नहीं है, ये आप स्किप कर सकते हैं, बट मेरी इनाया को पसंद है इसलिए मैंने इसमें इसको ऐड किया, बट मैंने फिंगर से इसको अंदर डालना भूल गया। इसमें ऐड कर दीजिए टूटी फ्रूटी। आप इसमें ड्राई फ्रूट भी ऐड कर सकते हैं, फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं, मतलब वो आपके ऊपर है कि आप इसको किस फ्लेवर में बनाना चाहते हैं। टूटी फ्रूटी मिनी केक बनाना चाहते हैं या चॉकलेट मिनी केक बनाना चाहते हैं या ड्राई फ्रूट मिनी केक बनाना चाहते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो हमारा केक यहाँ पे हो चुका है, मतलब जो भी फिलअप हमें करना था वो सब मैंने कर दिया। अब इसे दस या पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। दस या पाँच मिनट मैं इसलिए बोल रही हूँ, अगर बहुत ज़्यादा लो फ्लेम है तो ये दस मिनट लेगा और अगर मीडियम फ्लेम है तो ये पाँच मिनट लेगा, लेकिन जितना ज़्यादा ये लो फ्लेम में पकेगा ये उतना अच्छा लगेगा। ये तो पाँच मिनट में ही रेडी हो गया था। ये देखिए अच्छी तरीके से सूख चुका है।
मैं इसे पलट इसलिए रही थी ताकि दोनों तरफ़ का थोड़ा सा कलर सेम हो जाए क्योंकि मुझे स्टोर करना था, बट मैं स्टोर नहीं कर पाई। और नहीं तो ये एक ही तरफ़ से सिकता है और एक ही तरफ़ से ही सिक के ये अच्छी तरीके से कुक हो जाता है। तो ये बन चुका था अच्छी तरीके से, बीच में फ्लेम ज़्यादा हो, बीच वाला आँच ज़्यादा लग रहा था शायद, इसलिए वहाँ पे का थोड़ा सा ज़्यादा ही डार्क हो गया। सबसे ज़्यादा ये मिनी केक तो घर में अब्बा को पसंद आया था। <laughs> मैंने उन्हें फ़र्स्ट में सबसे पहले अब्बा को ही दिया टेस्ट करने के लिए। जैसे ही मैं इसे पलट रही थी वैसे अब्बा आ गए। तो मैंने कहा, अब्बा इसे टेस्ट कीजिए। तो बोले, क्या बनाई हो? कहा, केक है, खा के देखिए अच्छा लगेगा, घर में बना हुआ है, क्योंकि वो मार्केट का केक बिल्कुल नहीं खाते हैं। तो उन्होंने टेस्ट किया, उनको अच्छा लगा। तो दस या पंद्रह मिनट के बाद फिर से मेरे को बोले, यास्मीन, केक बचा है क्या? मैं बोली हाँ अब्बा बचा है, लाओ हमारे लिए। तो अच्छा अच्छा लगा मेरे को कि मेरा मतलब फीडबैक था वो। देखिए, केक एकदम अच्छी तरीके से हो चुका है रेडी। देखिए किस तरीके से मेरे को जेम्स को ना अंदर फिलअप करना था, वो मिस्टेक मेरे से हुआ। खैर कोई बात नहीं, नेक्स्ट बार याद रहेगा, ध्यान रहेगा। इस तरीके से हो गया केक मेरा रेडी। आप इसे स्टोर भी कर सकते हैं एयर टाइट कंटेनर में और वन वीक तक ये बिल्कुल ख़राब नहीं हो सकता। अभी ठंडी का मौसम है तो बिल्कुल भी नहीं। और आपका बच्चा जब भी कुछ स्नैक्स मांगे या कुछ भी ऐसा मांगे आप इसे दे सकते हैं। तो thank you watch for my video, thank you. और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में बताइएगा नेक्स्ट recipe क्या चाहिए और अपने फ्रेंड्स या फैमिली मेम्बर के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you, bye bye, अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखिएगा।